Hello friends, welcome to my channel sweety godara. तो फ्रेंड्स, इस दिवाली आप भी बनाइए इतनी लाजवाब टेस्टी बर्फ़ी, वो भी सिर्फ दूध से, और कुछ ही सामान इसमें मैंने डाला है। अगर आप ये बर्फ़ी एक बार अपने घर पे बनाओगे तो मानोगे नहीं कि इन बर्फ़ी के सामने काजू की कतली भी फेल हो जाएगी। तो चलिए बताती हूँ इनके लिए मैंने क्या लिया है। थोड़े से पिस्ते यहाँ पर लिए हैं मैंने, और यहाँ पर जो पनीर हम निकालते हैं, इसको पनीर मैंने बनाया नहीं था, छेना जिसको बोलते हैं, ये एक लीटर दूध से निकला हुआ यहाँ पर छेना लिया है मैंने। साथ में एक कटोरी काजू, थोड़े से कटे हुए बादाम, और साथ में मैंने एक पाव दूध। टोटल यहाँ पर यही सामान है। और साथ में मैंने लिया था बूरा, थोड़ा सा एक दो से चार चम्मच मिल्क पाउडर, और थोड़ा सा एक बोल में बुरादा, नारियल का बुरादा, साथ में इलायची। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करना है, ये जो सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी मैंने ली थी, मेरे पास ये सारा सामान थोड़ा-थोड़ा ही बचा हुआ था, इन्हीं से मिलके मैंने बनाई है ये बर्फ़ी। तो सबसे पहले जो ये छेना था मेरा, मैंने इसको मिक्सी के जार में डाला और उसका पेस्ट बना लिया। साथ में मैंने जो मेरे पास आधा किलो दूध था उसको मैंने अपनी कढ़ाई पर उबलने के लिए रख दिया। और ये देखिए जो मेरा छेना था मैंने उसको मिक्सी में अच्छे से पीस लिया था, इसका बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना लिया था। अगर आपसे इसका बारीक पेस्ट नहीं बनता है तो इसके अंदर एक दो चम्मच दूध मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, दूध जब हमारा आधा रह जाता है तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर डाली है बूरा। तो मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये झटपट 10 मिनट में बर्फ़ी बनकर तैयार हो जाती है, मानोगे नहीं, मार्केट से भी बहुत टेस्टी है। यहाँ पर मैंने डाला है इलायची पाउडर। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर अपने घर पे ट्राई करना। और दिवाली है, बाहर का हम खाना अवॉइड करते हैं। सचमुच ये काजू कतली से भी बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई थी। अगर आप एक बार बनाओगे तो इन बर्फ़ी को आप बार-बार बनाओगे। तो इलायची का पाउडर डालने के बाद जो मेरा छेना था, मैंने उसको मिक्सी में अच्छे से बारीक सा उसका पेस्ट बना लिया था। जब दूध हमारा आधा रह जाएगा उस स्टेज पर आकर ये जो हमारा छेना था इसको मैंने दूध के अंदर मिला दिया। तो फ्रेंड्स, देखते रहना, कोई चीज़ स्किप नहीं करना, वरना ये जो है बर्फ़ी की कंसिस्टेंसी चेंज हो जाएगी और फिर मुझे मत बताना कि ऐसी बनी थी, क्योंकि जिस हिसाब से मैं बता रही हूँ उसी हिसाब से बनाओगे तो बर्फ़ी बहुत ही लाजवाब बनेगी। उसी जार में फ्रेंड्स मैंने जो काजू थे उनको अच्छे से उनका पेस्ट बना लिया था, जैसा कि आपको दिख रहा है। बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेना है उनका। और यहाँ पर जो मेरे पिस्ते थे, मैंने इस अपने मिक्सचर के अंदर, दूध के अंदर डाल दिए और थोड़े से बादाम भी। आप चाहें इनको ज़्यादा कर सकते हैं, आप चाहें तो कम कर सकते हैं, आपकी इच्छा अनुसार होते हैं किसी भी बर्फ़ी में ड्राई फ्रूट। पर काजू यहाँ पर डाले हैं जो, क्योंकि काजू कतली से भी अच्छा टेस्ट जो यहाँ पर आएगा वो काजू से ही आएगा। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी ज़रूर बनाना। शक्ल से ही आपको दिख रही होंगी, ये बिल्कुल जैसे कलाकंद टाइप में हो जाता है वैसी बिल्कुल बहुत ही बारीक और टेक्सचर इसका बन चुका है। ये देखिए रबड़ी टाइप में। और फ्रेंड्स मानोगे नहीं, झटपट से बनने वाली ये बर्फ़ी जो है बहुत जल्दी ही तैयार हो जाती है। तो इस दिवाली आप भी बनाइए अपने घर में ऐसी बर्फ़ी। अब अगला काम हमें क्या करना है, जिस बर्तन में हमें अपनी बर्फ़ी को जमानी है उसमें थोड़ा सा घी लगाकर चारों तरफ से अच्छे से फैला देना है। तो फ्रेंड्स मानोगे नहीं, ये इतनी टेस्टी बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई थी। आप भी इस दिवाली पर ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए कंसिस्टेंसी, बिल्कुल ऐसा टेक्सचर हमें चाहिए बर्फ़ी जमाने के लिए। जब तक ऐसा नहीं होता तो मंदी मंदी गैस पर उसे ऐसा ही टेक्सचर हमें बनाना है ताकि ये बर्फ़ियाँ जो हैं जमकर अच्छे से तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स हमारा जो मावा था वो बिल्कुल तैयार हो गया था। जिस प्लेट में हमने घी लगाया था उसमें निकाल देंगे और इसको हम जमा देंगे। तो फ्रेंड्स दिखने से पता नहीं पता चलता है या नहीं चलता है, सचमुच ये बर्फ़ी जो है बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार हो गई थी। तो फ्रेंड्स अपने जो मिक्सचर बैटर को हम फैलाने के बाद क्या करेंगे, जो थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट जो बचा के रख लिए थे उसको अब मैं ऊपर से अपनी बर्फ़ियों के ऊपर इसको डेकोरेट कर दूंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी दिवाली की ये स्पेशल बर्फ़ी की रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो भी फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस दिवाली आप भी dodh se bni हुई ये बर्फ़ी अपने घर में ज़रूर बनाएं। तो फ्रेंड्स अगर कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो हम उसको स्किप कर सकते हैं। अगर एक आध चीज़ नहीं भी होगी तो भी इस बर्फ़ी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए फ्रेंड्स मेरी लाजवाब बर्फ़ी की मैंने सूखने के बाद थोड़ी सी शेप लगा दी थी, निशान लगा दिए थे। आप भी अपने हिसाब से जैसा चाहें वैसे निशान लगा सकते हैं, छोटे बड़े बड़े छोटे जैसे आपको बनाने हैं, तिकोने और चकोर जैसे भी आपको चाहें आप वैसी शेप इन बर्फ़ियों को दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखा आपने कितनी आसानी से बर्फ़ियाँ निकल भी गई और बन भी गई। तो फ्रेंड्स इस दिवाली ज़रूर बनाइए काजू कतली से भी टेस्टी बर्फ़ी। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।